नमस्कार दोस्तों, Math Sagar चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आज जो है क्लास आठ का मैथ बताने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है ये निम्नांकित का प्रसार कीजिए, क्या रहा क्या, निम्नांकित का प्रसार कीजिए, ठीक है। तो यहाँ क ये है, ख ये है, तो इसको हल करना है, प्रसार करना है। तो सबसे पहले जो है सूत्र को आपको जानना अति आवश्यक है। तो ए प्लस बी का सूत्र क्या होता है, होल क्यू, ठीक है। यदि आपको याद है तो फिर आपका मन खुश होगा, यदि नहीं याद है तो आप परेशान होंगे, फिर आप सोच रहे होंगे याद हम कर लें, ठीक है। तो आप एक बार इसको ध्यान दे लीजिए, ध्यान दे दीजिए। A cube plus B cube plus three A B कोष्टक में ए प्लस बी, यही सूत्र होता है। एक बार सूत्रों की तरफ जो है फोकस कर लेते हैं, तब क्वेश्चन लगाएंगे तो ईजिली हल होने का जो है चांस ज़्यादा रहेगा। तो यहाँ पर ये सूत्र होता है, इसी के अनुसार जो है ये प्रसार करना है। तो देखिए यहाँ पर ये ए बटा टू प्लस बी बटा फाइव है, तो यहाँ घबराने की बात नहीं है। आपने ए प्लस बी का जो है सूत्र तो तुरंत लगा दिया ये, ठीक है, कोई बात नहीं। अब यहाँ पर ये भिन्न है तो भिन्न में भी यही चलेगा, ठीक है, कोई बात नहीं है, भिन्न में भी वही लगेगा। ये नहीं कि भिन्न, अब यहाँ भिन्न आ गया तो घबराना है, घबराना नहीं है, आपको रूल के अनुसार चलना है और हल हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो है, यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ जो है हम सूत्र लगाएंगे तो A cube, A plus B का होल क्यू में सूत्र क्या होता है, ए क्यू, यानी ए बटा टू का क्या हो जाएगा, होल क्यू हो जाएगा। ए बटा टू का क्या हो जाएगा, होल क्यू, ए क्यू होता है, plus B cube, B cube यानी बी बटा फाइव का होल क्यू हो जाएगा, ठीक है, बी क्यू हो गया, plus three A B, three A B, A क्या है, ए बटा टू है, और बी क्या है, बी बटा बी बटा फाइव है, और ब्रैकेट में क्या होगा, ए प्लस बी। आप सोच रहे होंगे कि इन्होंने ये डायरेक्ट लगा रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा। चलिए समझ में नहीं आ रहा, हम इस सूत्र को पहले लिख करके ही लगाते हैं। हो सकता है कि आप कमज़ोर हों तो आपको थोड़ा ऐसा लग रहा हो कि ये डायरेक्ट लगाते चले जा रहे हैं, इनको तो आता है, मुझे नहीं आ रहा, तो क्या मतलब है। देखिए A cube plus B cube plus three A B कोष्टक में ए प्लस बी, ठीक है, ये सूत्र हो गया। अब लिख करके लगाएंगे तो शायद जाहिर सी बात है आपको दिखा कि मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। ए बटा two plus B by five whole cube है, तो सूत्र में ए क्यू आता है, यानी ए बटा टू का क्या हो जाएगा, ब्रैकेट लगा देंगे या होल क्यू हो जाएगा। फिर धन है तो धन, बी क्यू यानी बी की जगह पूरा बी बटा पाँच है तो बी बटा पाँच का होल क्यू हो जाएगा। प्लस है तो प्लस, देखिए प्लस है तो प्लस, कोई दिक्कत नहीं। अब थ्री ए बी, थ्री सूत्र में है, ए क्या है, ए बटा टू, ए बटा टू गुणे, तो यहाँ देखिए जो है यहाँ थ्री ए की जगह क्या है, ए बटा टू गुणे बी बटा फाइव हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए बटा टू हो गया और गुणे बी बटा फाइव, और ब्रैकेट में जो A plus A plus B रहता है तो ए प्लस बी होता है, तो ब्रैकेट में जो यहाँ है वही उतर जाएगा, ए बटा टू प्लस बी बटा फाइव। ठीक है, अब यहाँ देखिए ए बटा टू का होल क्यूब है, तीन घात है, तो आपने पढ़ा होगा एक्स पर तीन घात रहता तो तीन बार लिखते हैं ना, तो उसी प्रकार ए बटा टू को तीन बार लिख लीजिए, गुणे ए बटा टू गुणे ए बटा टू, फिर धन इसको भी तीन बार लिखिए, तीन बार लिखा हुआ है। ठीक है, अब यहाँ देखिए थ्री ए बी होगा, तीन ए बी में गुणा होगा आपस में तो थ्री ए बी होगा, और पाँच दूना दस, और ब्रैकेट में ए बटा टू प्लस बी बटा फाइव हो गया। ठीक है, अब यहाँ देखिए ए का गुणा ए में फिर ए में, अंश का गुणा अंश अंश में और हर का गुणा हर में, तो यहाँ ए गुणे ए गुणे तीन हो गया ये, ठीक है, तीन बार ए हो गया, फिर दो गुणे दो गुणे दो। चाहे तो मैं डायरेक्ट मैं लिख सकता ए क्यू बटा आठ, मगर मैं समझाने के लिए ऐसा लिख रहा हूँ ताकि जो कोई कमज़ोर होगा तो उसके दिमाग में भी खुद थोड़ा सा घुसेगा कि हाँ मुझे Math आ रहा है। ठीक है, Math मैं लगा लूँगा। देखिए अभी बी गुणे बी तीन बार लिखेंगे और नीचे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, यहाँ देखिए थ्री ए बी बटा टेन ब्रैकेट में ए बटा टू प्लस बी बटा फाइव। अब यहाँ देखिए तीन बार ए है तो क्या हो जाएगा, ए क्यू हो जाएगा, दो दूना चार दूना आठ हो जाएगा। ठीक है, प्लस तीन बार बी है तो बी क्यू हो जाएगा, पाँच पचे पच्चीस पाँचे एक सौ पच्चीस, और यहाँ इसका क्या करिए, इसमें गुणा कर दीजिए, तो थ्री ए बी बटा टेन का इसमें गुणा करेंगे, थ्री ए बी बटा टेन का गुणा कर रहे हैं किसमें, ए बाई टू में, धन है तो धन, थ्री ए बी का गुणा हम कर रहे हैं थ्री ए बी बटा टेन का बी बटा फाइव में। अब यहाँ देखिए ए क्यू बटा आठ बी क्यू बटा एक सौ पच्चीस, और यहाँ देखिए कुछ कटने वाला है नहीं, थ्री ए स्क्वायर बी दस दूना बीस, और यहाँ थ्री ए बी स्क्वायर बटा पंद्रह में पचास। इस प्रकार यहाँ जो है ये हल हो गया। तो पहला क वाला हल हो गया, अब ख वाला हल करते हैं।
तो यहाँ देखिए ख वाला जो है ये भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, सूत्र पर इसको भी लगाएंगे। पहले सूत्र जो है हम लिख दिए, मिटा दिए थे, उसको लिख लेते हैं। A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस बी है। तो यहाँ दिया है three y plus one by four y का होल क्यूब। तो ये भी जो है उसी सूत्र पर, इसी सूत्र पर लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एक जगह क्या है, थ्री वाई है, तो थ्री वाई का whole cube plus B y की जगह क्या है, बी की जगह क्या है, one by four y, one by four y का whole cube plus three A B, three A का वैल्यू क्या है, थ्री वाई, और बी की जगह क्या है, वन बाई फोर वाई, और ब्रैकेट में क्या है, ए प्लस बी, यानी three y plus one by four y, ठीक है। अब यहाँ देखिए थ्री वाई पर तीन घात है तो इसको तीन बार लिखेंगे, तीन वाई गुणे तीन वाई गुणे तीन वाई, अरे इस पर तीन घात दिया है ना, ठीक। और यहाँ भी तीन दिया है तो इसको तीन बार लिखेंगे, वन बाई फोर वाई गुणे वन बाई फोर वाई, तीन बार हो गया। और यहाँ देखिए एक चीज़ देने वाली बात है, यहाँ देखने वाली बात है, वाई नीचे है वाई ऊपर है तो कट जाएगा, तीन त्रिके नौ, नौ बटा चार, ब्रैकेट में three y plus one by four y, ठीक है, होगा ना यहाँ वाई से वाई कट गया, तीन त्रिके नौ बटा चार, नौ का गुणा एक होगा नौ का नौ और चार नीचे चार है। अब यहाँ देखिए तीन त्रिके नौ त्रिके सत्ताईस, वाई का गुणा वाई में वाई स्क्वायर होगा, फिर वाई का गुणा होगा तो वाई क्यूब हो जाएगा क्योंकि तीन वाई है, ठीक है। और यहाँ वन करना वन करना वन होगा, चार चौका सोलह चौक चौंसठ, और वाई तीन बार है तो नीचे वाई क्यूब हो जाएगा। अब इसमें देखिए क्या करिए, गुणा कर दीजिए, तो नौ बटा चार गुणे तीन वाई प्लस नौ बटा चार गुणे वन बाई फोर वाई। अब यहाँ सत्ताईस y cube plus one by चौंसठ वाई क्यू प्लस नौ तरीके सत्ताईस बटा चार वाई, ठीक है, ये हो जाएगा। और यहाँ नौ कनम नौ, चार चौका सोलह वाई हो जाएगा, नीचे होगा ये, ये ऊपर रहेगा। देखिए यहाँ इंटू यहाँ ऊपर है, नीचे है ना दिया है, यानी इस प्रकार से जो है ये हल हो गया। तो इसी प्रकार से हल होगा। और यह यदि आपको समझ में नहीं आता तो आप कमेंट करिएगा। नमस्कार।